हेलो फ्रेंड्स ये है मसूर की डाल इसे आज हम घर में तयार किये हैं चक्की में हम इसे धीरे धीरे डल कर इसकी डाल तयार किये हैं यहां आप देख रहे हैं चक्की में हम एक मुठी साबुत मसूर को डाल कर इसकी डाल को तयार करेंगे हलके हाथों से चक्की को चला कर मसूर की दाल को हम तयार करेंगे मसूर को हम रात भर पानी में भीगो कर उसे दिन भर रूप में सुखा कर इसकी दाल को तयार कर रहे हैं और अब ये दाल बनने के लिए तयार हो चुका है धीरे धीरे चक्की को हलके हाथों से चला कर इसकी दाल को तैयार करते हैं हम आप देख रहे हैं दाल नीचे गिरते जा रहा है चक्की धीरे धीरे चला कर दाल तैयार हो जाता है और दाल ये बनते जा रहा है एक मुठी मसूर फिर से हम यहां डाल रहे हैं और सभी दाल को इस तरह से हम बना लिये हैं और अब इसे समेट कर हम उठा रहे हैं कपड़े की सहायता से इसे समेट कर हम सुफ में उठा लेंगे यहां पर हम समेट कर उठा रहे हैं और इसे फटक कर हम साफ कर लेंगे इसके छिलके को बाहर कर लेंगे और मेरा दाल अब तैयार हो जाएगा यहां पर हम छिलका को साफ कर रहे हैं फटक कर सोप की साहता से और अब मेरा दाल तैयार हो चुका है छिलका साफ हो गया है और अब ये मेरा दाल तयार है ये मसूर की दाल बनकर तयार है